शिरी तिरलोक चन छाबडा यह मेरे भारत की छोटी सी एक जाकी है अभी तो जमी में नीव भरी है शीश महल तो बाकी है मिशन आर्थिक आजादी के जनक शिरी तिरलोक चन छाबडा जी का जन सन 1957 में राजस्थान के अजमीर जिले के एक छोटे से गाउं नानसी में हुआ पिता मोहल लाल जी गाउं में एक छोटा सा जनरल स्टोर चलाते थे माता धापु देवी ग्रहनी थी चै भाई भेनों में से शिरी तीसी चाबडा जी तीसरे नंबर के पुत्र है अपनी प्रारंबिक शिक्षा इन्होंने अपने गाउं में और उच्च शिक्षा जैपुर में पूरी की विलक्षन प्रतिबा के दनी शिरी त्रिलोक चन छाबडा जी सफल व्यवसाई के साथ साथ एक संगीतकार, गीतकार, लेखक और एक अच्छे वक्ता भी है और फिर दो जार में ये जो सिस्टर ने रसीम के लू किया आई वस 18 जब रसीम की शुरुवात हुई और हमारे सामने ये सब चीज़े हो रही थी जब हम एजुकेशन में थे और हमारे पापा ने बिजनस टार्ट किया था और वो शुरू से बहुत ही सिंपल परसन रहे हैं तो उनका जो स्टाइल अव बिजनस था वो भी बहुत सिंपल था बट अट अड़ एड़ सेम ताइम वो ये जो उनका इक प्रिंसिपल है कि तिंग शुड बी और वेरी ओर्गिनाइज मैनर तिलोक चैन चाबड़ा जी को मैं लगबग पिछल सεται सालु से जानता हूँ और उनके सानिद्य मैं मैंने काम भी किया है जाबडाजी की जो सबसे पहली क्वालेटी है कि या तो जिन लोगों पर भी जो इस्वास करते हैं उन लोगों पर पूरा बिलीव करते हैं और दूसरे उनकी जो क्वालेटी है कि वो किसी काम को करने की जब ठान लेते हैं तो उस काम को किसी भी हालात में उसको पूरा करते है जब यह चलू किया दा अर्सेम उससे कुछ समय पहले कुछ सिस्टम यह इंदुस्तान में चलते ते जो जानकरीम है तो एक दिमाग में पता नहीं एकदम विचार से आया कि यह तो बड़ा सुंदर सिस्टम है अगर हम इसमें नॉर्मल प्रोड़क्ट जो हमारे रोज उप्य नहीं दिया के चीज बिचरे 25 साले हो और उनके शानीदिय में मने काम भी किया हुआ है टीसे ही शावडाई जी की सबसे बड़ी क्ואל़ेडिय है उनके लिचे यशाय थलिये काम काम होता है काम छोटा और बढ़ा नहीं ग personla को उतने ही सीडियस से करते हैं ज़ ne वो काम छोटा हो चाहे बड़ा हो मुझे याद है जब आर्सियम की सबसे पहली मीटिंग मीटी एक दम फर्स्ट मीटिंग मैं उस मीटिंग में प्रेजन थी और वो एक पेड़ के नीचे बाहर मीटिंग मीटी जहां पर मुश्किर से शाद 20 लोग बैठे होंगे क्या मलूँ इन से पहली बार मिलते ही मुझे लगा कि कुछ विशस व्यक्ति है जो बोल्ड है और फिर वो याद है वो एक कंपटराइज कान हो गया कि मेरे एक नेचर है कि मुझे अगर कोई चीज अच्छे से समझ में आगा मैं कन्वेंस हूं कि हां यह जिंदगी में सही है यह विवर ब्रुकता निए हुँ तो आर शेम की यह कान इंए सुरू सरू में सबने मना किया करिवार अवलों ने मना किया दोस्तों ने भी मना किय बहुत सारी चीजे भी हुई लेकिन मैं कन्वेंस था मुझे समझ में आ गया था कि ये सिस्टम है इसको देश को इसी जुरत है आम आदमी की जुरत है हुई बोलते है लाइफ में कि चाहे दुनिया कहिं कहीं पर कुछ भी कर रहे हो चाहे पूरी दुनिया वी अगर वो चीज कर रही है और अगर वो गलत है तो हमको उसका साथ ćिना चीह हमको हमेशा सही据रनी करने ठीं जो उन्होंने अपने जenda आप तो उन्होंने पूरा क जबान के सच्चे यह उनमें मानता है MLM के नाम पर जदातर कंपनिया कुछ मेंगे प्रोड़क्ट लाती है उसमें और जदा कुछ उसमें से बाटने की कोशिस करती है और हम आरशियम में से क्यों प्रोड़क्ट लाते हैं जो बहुत कम रेट में होते हैं जाधा इधर कुछ चीजों को हाई फाई करना या कुछ बहुत ज्यादा फरकें कर देना तो मेरे को कुछ मेंगी चीज खरीदा पसंद है लाइप मेरे को जो पसंद नहीं विभेच के सकते हूं हमारा इंदोस्तान का मिसीं मंगल। इसका एक बहुत बढ़िया उदारन है उन्होंने उस पर्टिकुलर बजट में उनको बनाने की सोचा तो उन्होंने वो चीज बना कर दी है। यह कोई भी वादा करते हैं वो पूरा करते हैं और इन्होंने जो सोच लिया कि मुझे ये काम करना है वो करके रते हैं और इन्होंने जो भी सोचा इमानदारी से कर रहे हैं पूरा बहुत सारी चुनूतिया है इस काम को करते हुए बहुत सारे लोगों ने साथ निभाने का वादा किया, साथ चले, काम को आगे बढ़ाया फिर उनके मन में पता नहीं क्या लाला चाया तो उन्होंने पूरा बाहर जाकर एक नहीं कंपनी शुरुआत किया और पूरा RCM पर अटेक करना चाहिए और RCM के सारे लोगों को सारे सिस्टम को तोड़ने की एक बार नहीं कई बार बार ऐसे प्रयास हुए जब जब ऐसी गटना हुई है तब तब RCM में बड़े निर्णे हुए है जो सामान्य गति से जल रहा था उसमें एक मजबूती है एक बड़े नेने लेने की ताकताई कि अब तो इसको करके ही रहना है वो बहुत कम बोलते हैं और बोलते हैं वो एक्दम सट्य और सीमित मातरम कि लोगों को कभी भी आप और कमिट्मेंट मत करो दो जार ग्यारा में जो हमारे साथ में गौवर्मेंट का उसमें बहुत अलग हमारे पर इफेक्ट वा इस चीज का कि यह भी होता है क्या लाइफ में ऐसा पूरी दुनिया नहीं बोल सकते हैं लेकिन मन में विश्वास था कि आखिर जो सत्य होता सामने आएगा ऐसा ट्राइजिक पीरिड आया था कि पूरी दुनिया नहीं बोल सकते साथ चोड़ दिया इन फैक्ट जो एकदम अपने बोलने के लिए उन लोगों ने भी साथ चोड़ दिया लेकिन पापा की वो जो हिम्मत थी और जब जब भी हमने उसके बाद या उस दौरान जब भी कि हमको मौका मिला उन से बात करनेगा उन्होंने एक ही चीज बासमको बोली थी कि सब कुछ ठीक होगा क्योंकि हमने कुछ गलत नी किया किसी के साथ और जो आर्शियम परिवार है उनका इतना इस्वास था कि उन्होंने एक साल इंतजार किया और पूरा डटे रहे और जब उनका इतना इस्वास था तो उस इस्वास में इतनी ताकता गई और ये सब चीजे जो भी संकट का समय था वो निकला और अब सब चीजे दिर दे अच्छी हो रही है ऐसे साथ ही मुझे इस सिस्टम की उजए से मिले आज इतनी बड़ी सेना कह सकते है इतना बड़ा परिव इतनी बड़ा सामराज्य होने के बाद भी उनमें तनिक वर्भी एहंकार या पैसा होने का गमंड दिखलाई नहीं देता है ये उनकी साधगी और उनकी मानता को दर्शाता है मुझे मेरे फादर इनलोगी एक क्वालिटी सबसे अच्छी लगती है कि वो आज इतना बड़ा बिजनस करने के बावजूद भी वो इतने डाउन टू अर्थ है कि किसी को भी विश्वास नहीं होता जब में उनकी बाते उनकी किस्ते सुनाती हूं एक छोटी सी बात ले ल है उनके जीवन में उन्होंने बहुत संगरस्तों किया ही है लेकिन सबसे बड़ी बात उनमें है सादगी और सच्चाई अर्सियम की सुरुवास से ही में काम कर रहा हूं और जब आर्सियम इनिस की सुरुवाद हुई थी तो टीसी साबडा जी की एक सोस थी कि दुनिया में आति हैं मैं जो कंपनिया इंडेल मारकटिंग में हो बड़ी-बड़ी और महंगे महंगे परड़क लेकर आती है और तीसी साबड़ जी शोच थी कि मैं ऐक एक कंपनी की स्ताफ ना करों जो इस तरह खें परड़क बनाएं जो इंडिरेट में हो इंडियन कल्चर में हो इसके बाद हमने पूरे सिस्टम सेट किये, हमने पूरे टेक्निशियंस सेट किये, हमने लिबुरेटरी सेट की और इतना बड़ा सेट अप हो चुका है कि आज हमारे RCM की प्रोड़क्ट रेंज में गरीब 400 प्रोड़क्ट सामिल हो चुके है और आगे ये स्रिंखला चालू है, RCM क्यों अपनी ओन मेनुफेक्टरिंग एकाईया स्तापित करता है या अपना सेट अप क्यों लगाता है इसके पीछे मुख्य कारण है कि RCM ने अपने प्रोड़क्ट डवलप्मेंट में चार कमिटमेंट कर रखे हैं कि ये चारो चीज़ें हमेशा रहेगी पहली चीज़े प्रोड़क्ट उप्योगी होंगे, दूसरा स्वास्ती के लिए अच्छे होंगे, क्वालिटी नंबर वन होगी और रेट बहुत रीजनेबल होगी RCM हमेशा उसके लिए कमिटेड है और इसलिए इतनी सारी कहिं अस्तापित की गई है और नए प्रोजेक्ट प्लानिंग में है, फर्स्ट येर था उसमें 21 क्रोड का टोटल टर्णोर होगा था और हाइस टर्णोर जो है RCM का वो 1750 क्रोड तक एक साल का हो चुका है अच्छी बात ये कि हर साल 30% ग्रोथ हो रही है, पिछले 5-6 सालों से मेंटेन ग्रोथ है अपनी तरफ से पूरी कोशिश रहीगी कि कोई भी कमी किसी भी तरह की हमारी तरफ से नहीं रहीगी कि इस काम को एक बहुत उचे मुकाम पर पहुँचाना है और जब लाखो लोगों के जीवन में अगर हमारे इस छोटे से प्रयास की वज़े से अगर थोड़ा भी हम कुछ योगदान कर सकते हैं ये हमारे बहुत गर्व की बात है तो आईए सदी के इस महापुरुष, आर्थिक आजादी के जनक, लाखो लोगों के प्रेड़ना इस्त्रोथ, श्रिति लोग चंजी छाबड़ा को हम सब खड़े होकर जोरदार तालियों की गड़गड़ाहट के साथ ओजस्वी उद्भोधन के लिए आमंत्रित करते हैं